हेलो फ्रेंड्स, आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे एक success story के बारे में, success story of Amul, the Anand Milk Union Limited. दोस्तों, अगर आज शहर में रहने वाले किसी भी इंसान से पूछा जाए कि आप किस डेयरी कंपनी के प्रोडक्ट्स पे आंख बंद करके भरोसा कर सकते हो, तो जवाब में AMUL का ही नाम सुनाई देगा। ये विश्वास AMUL ने अपनी मेहनत से खड़ा किया है। AMUL एक कोऑपरेटिव डेयरी कंपनी है। शुरुआती दिनों में AMUL सिर्फ 200-300 लीटर दूध को एक दिन में कस्टमर तक पहुंचाता था, पर आज की डेट में AMUL 230 लाख लीटर दूध हैंडल करता है। 2019 में AMUL का टर्नओवर 5.3 US billion dollar है। इसी से समझा जा सकता है कि AMUL कहां से कहां पहुंचा है। यह अविश्वसनीय जर्नी शुरू हुई थी साल 1946 में। उस वक्त देश अंग्रेज़ों का गुलाम था। अंग्रेज़ जैसा चाहे वैसा कर सकते थे। उस वक्त अंग्रेजी कंपनी की डेयरी हुआ करती थी जिसका नाम था पॉल्सन डेयरी। पॉल्सन के अलावा कोई भी बड़ी डेयरी नहीं थी। उस वक्त इंडिया मिल्क डेफिशिएंट कंट्री हुआ करता था। उस वक्त किसान दूध पॉल्सन डेयरी को ही बेचा करते थे। असल में दूध बेचने का फ्लो ये था कि किसान किसी दलाल को दूध बेचेंगे और दलाल पॉल्सन डेयरी को। पॉल्सन डेयरी और दलाल मिलके अपनी मर्जी के हिसाब से दूध का भाव फिक्स करते थे, जिससे किसानों को बहुत बहुत कम पैसा मिलता था और पैसा खा जाते थे दलाल और पॉल्सन डेयरी। anand जो कि गुजरात में है, वहाँ के किसानों ने मांग रखी कि या तो गवर्नमेंट सीधे ही किसानों से दूध खरीदे या फिर किसानों को उनकी खुद की डेयरी शुरू करने की इजाज़त दे। पर यह मांग पूरी नहीं की गई, जिसके बाद anand के कुछ किसान और वहाँ के लोकल लीडर tribhuvandas के पटेल Sardar Vallabhbhai Patel को मिलने गए। किसानों ने मिलकर Sardar Vallabhbhai Patel को अपनी सारी परेशानियां बताई। सरदार पटेल ने सुझाव दिया कि सारे किसान मिलकर अपनी डेयरी बनाए और सीधा ही दूध सप्लाई करे बॉम्बे। पर मुसीबत तो वही थी कि गवर्नमेंट इसके लिए मान नहीं रही थी। जिसके बाद सरदार पटेल के कहने पे किसान मिल्क स्ट्राइक पे उतर गए। स्ट्राइक चली करीबन 15 दिन। कायरा डिस्ट्रिक्ट से एक बूंद मिल्क भी बॉम्बे नहीं गया, जिसके बाद गवर्नमेंट मान गई और Kaira district cooperative milk union की शुरुआत हुई। शुरुआत में सिर्फ 2 गांव से दूध आया करता था। ये दूध करीबन 250 लीटर था। दोस्तों, आज़ादी के बाद 1949 में इस डेयरी को verghese kurien ने ज्वाइन किया। verghese kurien ने अपनी मास्टर की पढ़ाई मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी अमेरिका से की थी। verghese kurien चाहते तो एक सक्सेसफुल कंपनी के साथ जुड़कर अच्छे खासे पैसे कमा सकते थे, पर उन्होंने ऐसा ना करके किसानों के हक में खड़े होने की ठान ली। बाद में HM दालिया, जिसे आज कोई नहीं जानता, वो इस कंपनी के साथ जुड़ गए।
HM Dalia, Tribhuvandas के पटेल और verghese kurien इस डेयरी के 3 पिलर थे। शुरुआत में दूध इकट्ठा होता था सिर्फ 200-300 लीटर, जो कि बहुत कम था। किसान दूध कायरा डिस्ट्रिक्ट डेयरी को बेचना चाहते थे, पर दूध तो सिर्फ एक या दो गांव में ही खरीदा जाता था और वो गांव बाकी किसानों को बहुत दूर पड़ते थे। इसलिए त्रिभुवनदास और कुरियन ने दूध इकट्ठा करने की प्रोसेस में सुधार किया। लगभग हर गांव में विलेज लेवल पे कोऑपरेटिव डेयरी शुरू की, जहां से दूध इकट्ठा करके डिस्ट्रिक्ट लेवल पे लाया जाता था, जहां पे ज़रूरी प्रोसेस होने के बाद दूध को स्टेट लेवल पे बेच दिया जाता था। इससे दूध ज़्यादा मात्रा में इकट्ठा होने लगा। उस टाइम पे सिर्फ गाय के दूध का ही मिल्क पाउडर बनता था, जबकि भैंस के दूध का मिल्क पाउडर बनाने की प्रोसेस अननोन थी। पर HM दालिया ने विश्व में पहली बार बफेलो मिल्क से मिल्क पाउडर बनाने की खोज की। ये खोज एक स्पार्क था जिसने AMUL को नई ऊंचाइयां दे दी, क्योंकि AMUL के पास गाय से ज़्यादा भैंस का दूध आया करता था। साल 1955 में दूध का पेस्चराइजेशन करने के लिए और दूध का पाउडर बनाने के लिए डेयरी की शुरुआत हुई। नई मशीनरी आई। डेयरी का नाम रखा गया the Amul Anand milk union limited. इस डेयरी और यूनियन की सक्सेस देखकर गुजरात में और 5 डिस्ट्रिक्ट महसाणा, बनासकांठा, बड़ौदा, साबरकांठा और सूरत में ऐसी ही डेयरियों की शुरुआत हुई, जिससे anand पैटर्न के नाम से जाना जाता था। ये 6 डेयरी अपनी अपनी ब्रांड को एडवर्टाइज और प्रमोट किया करते थे, जिसमें सबको भारी पैसा देना पड़ता था। इसके अलावा इनके बीच आपसी कंपटीशन भी बढ़ रहा था। ये दो चीज़ें ना हो, इसलिए 1970 में इन 6 डेयरियों को एक कर दिया और एक कॉमन नाम रखा Gujarat cooperative milk marketing federation limited, जिसके बाद इसी ब्रांड नेम के अंडर सारे यूनियन आ गए। तो दोस्तों, कुछ इस तरह से AMUL ने सक्सेस का ट्रैक पकड़ा और फिर AMUL ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। और AMUL अपनी नीतियों, vision, risk taking ability, products की क्वालिटी, बेहतरीन मार्केटिंग स्ट्रेटजीज वगैरह के चलते सफलता की एक के बाद एक सीढ़ियाँ चढ़ता गया। और आज AMUL एक सफल ब्रांड है जिसके नाम मात्र से लोग चीज़ें खरीद लेते हैं। दोस्तों, अब हम जानेंगे कि आज की डेट में AMUL कहाँ स्टैंड करती है। AMUL का 2018-19 में रेवेन्यू था 38,000 करोड़। करीबन 36 लाख किसान इस कंपनी को मिल्क सप्लाई करते हैं। AMUL इंडिया में हर दिन टोटल 1.4 करोड़ लीटर दूध सप्लाई करता है। AMUL आज की डेट में 4 तरह के अलग अलग फैट परसेंटेज वाले दूध सप्लाई करता है, जिसमें AMUL ताज़ा, AMUL शक्ति, AMUL गोल्ड और AMUL डायमंड शामिल है। आज की डेट में मार्केट में AMUL की 60 से भी ज़्यादा प्रोडक्ट्स अवेलेबल है। उनमें से कुछ प्रोडक्ट्स है AMUL gold, AMUL Taaza, Amul butter, Amul light, Amul delicious table margarine, Amul processed cheese, Amul malai paneer, Amul cool cafe, Amul cool cocoa, Amul cool milk shake, Amul stamina can, Nutra Amul energy drink, Amul cool flavoured milk, Amul ice cream, Amul Masti dahi, Amul ghee, Amulya, Sagar skimmed milk powder, full cream milk powder, Amul pro, Amul Avsar laddu, Amul chocolate वगैरह वगैरह। आज की डेट में AMUL के मार्केट शेयर की बात करें तो अलग अलग प्रोडक्ट्स के हिसाब से कुछ इस तरह से है। Product butter market share 80%, product milk powder market share 40%, product cheese market share 50%, product ice cream market share 25%, product Amul sweets market share 50%, product chocolate drink market share 90%, product chocolate market share 10%। Amul आज की डेट में AMUL UHT products भी बनाती है। UHT products यानी ultra high temperature processed products, जिसमें प्रोडक्ट्स को हाई टेम्परेचर पर प्रोसेस किया जाता है, जिससे सारे हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म फिल्टर हो जाते हैं और साथ में नीडफुल न्यूट्रिशन प्रोडक्ट में मौजूद रहते हैं। इस प्रोसेस से उस प्रोडक्ट को फ्रिज वगैरह में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बस उसको एक स्पेशल कार्टून टाइप पैकेट में पैक किया जाता है, जिसे आप किसी भी नॉर्मल टेम्परेचर वाली जगह पे स्टोर कर सकते हैं। आज की डेट में AMUL UHT Amul ताज़ा दूध बेचता है। UHT Amul ताज़ा दूध आज की डेट में करीबन 4 से 5 लाख लीटर पर डे बिकता है। अगर हम AMUL की एडवर्टाइजमेंट स्ट्रेटजी की बात करें तो बहुत ही सिंपल है। AMUL अम्ब्रेला ब्रांड एडवर्टाइजमेंट को फॉलो करती है। AMUL की हर प्रोडक्ट का नाम AMUL से ही शुरू होता है, जैसे कि AMUL ताज़ा, AMUL बटर, AMUL घी वगैरह, जिससे AMUL किसी भी प्रोडक्ट की एडवर्टाइजमेंट करे उससे सारे ही प्रोडक्ट्स की एडवर्टाइजमेंट हो जाती है, जिससे एडवर्टाइजमेंट में काफ़ी कम खर्चा होता है। AMUL का एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है एडवर्टाइजमेंट को लेकर, और वो है AMUL बटर गर्ल का। ये AMUL गर्ल एड दुनिया में सबसे लंबा चलने वाला एड है। ये एड करीबन 1967 से आज तक चल रहा है। ये एड इसीलिए लंबा चला क्योंकि इसमें AMUL गर्ल करंट ट्रेंड पे एडवर्टाइजमेंट करती है, जैसे कि बजरंगी भाईजान की जगह बटरंगी भाईजान। 3 जून 1994 को AMUL के जनक कहे जाने वाले tribhuvandas patel की मृत्यु हुई थी। 9 सितंबर 2012 को इंडिया के मिल्कमैन verghese kurien ने दुनिया को अलविदा कह दिया था। आज की डेट में अगर AMUL इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है तो उसका कारण है AMUL के करंट MD Rupinder Singh Sodhi, जिन्होंने अपने विजन और मैनेजमेंट से AMUL को नई गति दे दी है। तो फ्रेंड्स, ये थी AMUL की कहानी। Please like, share and subscribe our YouTube channel for more videos. Thank you.